जबलपुर में पदस्त पुलिस अधिक्षक अमित सिंग एबं मंत्री लखन घंगोरिया के दांस करने के वीडियो सामने आने पर भारती जनता पार्टी ने कड़ा विरोज जताया है जिसके जलते भारती जनता पार्टी चुनावायोग से शिकायत भी करेगी साथ ही पुलिस अधिक्षक जबलपुर को ततकाल प्रवाज से हटाया जाने की बात भी कही जाएगी भारती जनता पार्टी के प्रदेश उपाद्यक्ष विदेश लुनावत ने इस पात पर कड़ा आक्रोज जताते हुए कहा कि कमलनाथ सरकार बदलापुर सरकार है यहां कोई भी मैनेजमेंट नहीं है वहीं उन्होंने भारती जनता पार्टी जल्द ही जबलपुर पुलिस अधिक्षक अमित सिंग के खिलाफ चुनावयोक से शिकायत दल्ज कराने की ऐसा कहा उन्हों ततकाल प्रवाज से हटाई जाने का भी दवाब बनाया जाएगा वहीं देर रात भारती जनता पार्टी का गौलियर इस्थित कारयले को खाली कराया जाने से खासा विरोध भी चताया उन्होंने कहा कि कमलनाथ सरकार बदला लेने पर आतुर है और जिस तरह से भारती जनता पार्टी का गौलियर कारयले खाली कराया है उससे ऐसा लगता है कि किसी गुंड़े या मवाली का कारयले खाली कराया गया हो वहीं उन्होंने कहा कि उन्होंने होली तक की मांग की थी की होली के बाद इस कार्याले को स्वेम ही खाली करा दिया जाएगा लेकिन रात को दो बजे जिस तरह से कार्याले खाली कराया गया वे भी सोचिनल लायक प्रश्ण है उन्होंने कहा कि गौलियर कलेक्टर भी कॉंग्रेस से नज़्दी किया रखते हैं साथ ही उन्होंने ये भी उम्मी जरताई कि आगामी लोगसवा चुनाओ को गौलियर कलेक्टर प्रभावित कर सकते हैं तो बता दे कि जबलपुर के विधायक लखन घंगोरिया एवं पुलिस अधिक्षक अमित सिंग का एक वीडियो वायराल हो रहा है जिसमें वे एक शादी समारों में बरात के दौरान साथ ही नाशते हुई नजर आ रहे हैं इसे भारती जनता पार्टी मुद्दा बनाय हुए है और इसे पीछे हटने का नाम नहीं ले रही है वे इस मुद्दे को पूरी तरह से भुनाने की भी कोशिश में हैं साथ ही उन्होंने आरोप लगाया कि पुलिस अधिक्षक और विधायक की बीच में नजदीकियों के चलते ही भारती जनता पार्टी लगना उसे चुनाव हारी समझ से परे है कि किस तरह से भारती जनता पार्टी के लोगों में बौकला हाट है और अपनी हार का ठीक रा वे सक्षम अधिकारियों पर फोर्डने तक को भी तैयार है अ अ अ अ अ अ अ मुझे मी मोई वार रिविव विला है अ अ अ अ परकार में तोसे है और जवलपूर के विधायक और अभी मंत्री है मद्यपदेश शासन में शी लखंग हंगोरिया जी और उनके साथ SP जवलपूर अमिद सिंग जी का एक वीडियो है वह जिसमें वो साथ में नाच कर रहे हैं डांस कर रहे हैं किसी कारिक्रम का है और यह नजदी की बताती है कि किस तरीके की नजदी की SP साम में और मंत्री जी में है मिश्चित भारती जन्ता पार्टी इसलिए यह मान करती है कि इनी नजदीकियों को देखते हुए यह चनाव प्रभावित होंगे और इनी SP जो पुलिस अदिक्षक महोदा है इन्होंने पिछले विधान सबा चनावों में भी इनी नजदीकियों के कारण भारती जन्ता पार्टी के उम्मिद्वार के खिलाफ उनके पुत्रों के खिलाफ जिला बदर की कारवाई की थी इसलिए हमारी डिमांड है कि इसको देखते हुए चुनाव आयोग तुरक SP जवलपुर का टांस्फर करें इस चित है हम चुनाव आयोग भी जाएंगे और चुनाव आयोग समाई करेंगे CEC में भी शिकायत करेंगे और क्योंकि जिस तरीके का ये इंदत्त महाँ पर हो रहा है किसी भी पुब्लिक सर्विंट को ये शोभा नहीं देता है कि एसारजनिक रूप से किसी भी राजनेता के साथ इस तरीके का बोड़ा पुजेशन करें अमलाज जी की सरकार पूरी तरीके से बदला लेने पर उतारू है ये बदला पुर सरकार हो गई ही है हमने लिखे दिया था कि होली तक हम कारले खाली करतेंगे लेकिन उसके बावजूर जिस तरीके से किसी गुंडे मवाली के घर पे जाया जाता है रात के दो वजे जाकर उस कारले को खाली किराया गया वो कारले पुर्व मंत्री के लाम पर एलोड था महाँ पर भारती जंता पार्टी का कारले था और जिस तरीके से ये कारवाई की गई है और साथ में जब आदर चुनावायोग लगी हुई है तब कोई निर्देश नहीं है चुनावायोग के उसके बावजूद प्रशासन ने इस तरीके की कारवाई किये हमने कल भी चुनावायोग से मांगी थी कि गौालियर में जो कलेक्टर बनाए गए हैं तीन दिन पूर लाए गए हैं सिर्फ और सिर्फ चुनाव को प्रभावित करने के लिए लाए गए हैं और 2009 के बैच को अभी के IAS को इतना बड़ा जिला दिया गया है यह सिद्ध करता है कि पूरी तरीके से हार सामने देखके कमनास सरकार बनला लेने पर उतार हुए